एनी अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किस भारतीय को दिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, फुल डिटेल के साथ कवर करेंगे। अगर आपने चुना ऑप्शन ए थलपिल प्रदीप तो बिल्कुल सही जवाब चुना है। एनी अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार 2023 प्रोफेसर थलपिल प्रदीप को दिया गया। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर थलपिल प्रदीप को उन्नत नैनोस्कोप सामग्री का उपयोग करके किफायती और टिकाऊ स्वच्छ पानी उपलब्ध कराने में महत्वपूर्ण योगदान के लिए एनी पुरस्कार दिया गया। एनी पुरस्कार एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है। इसे एनर्जी फ्रंटियर पुरस्कार भी कहा जाता है। एनी पुरस्कार को ऊर्जा अनुसंधान क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी माना जाता है। इस पुरस्कार की नोबेल पुरस्कार की तरह अहमियत है। एनी पुरस्कार की शुरुआत जुलाई 2007 से हुई है। पुरस्कार का उद्देश्य ऊर्जा स्रोतों के बेहतर उपयोग को बढ़ावा देना और शोधकर्ताओं की नई पीढ़ी को उनके काम के लिए प्रोत्साहित करना है। एनी पुरस्कार प्रत्येक वर्ष इटली की तेल और गैस कंपनी एनी के द्वारा प्रदान किया जाता है और इटली के राष्ट्रपति के द्वारा ये पुरस्कार वितरित किए जाते हैं। भाई इटली की तेल गैस कंपनी है एनी, वो हर साल ये पुरस्कार देती है और राष्ट्रपति जी इन पुरस्कारों को वितरित करते हैं। Bharat Ratna professor C N Rao को अक्षय ऊर्जा स्रोत और ऊर्जा भंडारण अनुसंधान के लिए अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार 2020 में मिल चुका है। अब ये पुरस्कार इटली के द्वारा दिया जाता है तो भाई इटली के बारे में डिटेल से जान लीजिए। इटली की राजधानी रोम आप सब अच्छे से जानते हैं। रोम किस नदी पर बसा है? टाइबर नदी के किनारे रोम बसा है। भाई अक्सर एग्जाम में शहर किस नदी के किनारे बसे हैं, किस नदी के तट पर स्थित है पूछ लेते हैं, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है। इटली की मुद्रा यूरो, इटली की संसद पार्लामेंटो इटालियानो, इटली के राष्ट्रपति सार्गियो मतारेला, इटली के प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी। ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री है जॉर्जिया मेलोनी। इटली का राष्ट्रीय खेल फुटबॉल, इटली का सरकारी दस्तावेज ग्रीन बुक, इटली तथा ईरान दोनों का ही सरकारी दस्तावेज है ग्रीन बुक। इटली के एकीकरण का जनक माना जाता है जोसेफ मेजिनी को। इटली का एकीकरण 1871 में जोसेफ मेजिनी, काउंट काबूर और गैरीबोल्डी ने किया।